कि अपर आज की वीडियो के अंदर हम यहां पर देखेंगे कुछ ऐसे आल्ट कोई जनके अंदर आप क्विक एंट्री यहां पर ले सकते हैं अपना प्रॉफिट जो हैं आप बना सकते हैं लेकिन अपर ध्यान आप जो आप से आल्ल शेयर करें यह कुछ तो यहां पर आप अगर उनके अंदर एंट्री लेने का सोच रहें तो अपनी खुद की रिसर्च यहां पर आप करिये और अपना स्टॉप लॉज भी यहां पर य करिये सब्सक्राइब करिये और कॉमें भी दाल के वताईएगा क्या आप चाहते हैं ऐसे ही हम और भी जो आपके रेकमेंडेशन पर आप आप से हम शेयर करें डू लेट उस नो इंदी कॉमेंट्स तो सबसे पहले यहां पर हम बात करते हैं बिटकोईन के बारे में तो करें बिटकोईन की प्राइस के अंदर हमको यहां पर सेकंड वीकली कैंडल क्लोजिंग जो है वो हमको यहां पर देखने को मिल गई है और दिस इस अ वेरी पॉजिटिव साइन क्योंकि प्रिवेसली हमने जैसा यहां पर बात करी थी कि अक्चुल बुलरन कंटिनूशन के लिए दो वीकली कैंडल क्लोजिंग हमको चाहिए और वो अब फाइली हमको यहां पर देखने को मिल गई है रिजिस्टन्स वाइस अगर हम देखेंगे तो 50,500 डॉलर्स के बाद इत्ता कोई हैवी रिजिस्टन्स यहां पर हमारे अकॉर्डिंग यहां पर नहीं है जो वर्थ पे से लेके 58,000 डॉलर्स का एरिया आप देख सकते हो और अगर कोई golden opportunity वाल आपको जून देखना है तो वो यहां पर 50,500 डॉलर्स ही बन जाता है जो अब यह second weekly candle closing के बाद we don't think इसके नीचे हमको weekly candle closing देखने को मिलेगी इन फाक्ट बहुत जादा possibility यह भी है कि हो सकता है यह area यहां पर test नहीं हो लेकिन अगर यहां पर वो test होता है तो एक बहुत अच्छी golden opportunity यहां पर बन जाएगी similarly यहां पर अगर हम बात करें तो अभी ETF की जो news है वो यहां पर आ चुकी है and we have to see अभी इस week के अंदर जब ETF पहला ETF यहां पर list होता है जो probably Monday या Tuesday को होगा तो आज श direction आया लेकिन यह चीज़ भी हमको ध्यान रखनी है कि यह पहला ETF यहां पर अप्रूव हो है future ETF and ऐसे ही और future ETF जो है यह हर week के अंदर आने वाले 2-3 महीने के अंदर wait time उनकी date यहां पर आने वाली है तो बहुत जादा probability यहां पर यह बन जाती ही कि यहां पर future ETF एक तो अप्र की प्राइस के अंदर देखने को मिले बाकि ETF की जो लिस्टिंग होती ही वहाँ पर किस तरह का reaction आता है that is something that we can keep an eye on positive वरा सबकोच अच्छा है लेकिन अगर correction आता है तो उसके according अपने levels जो है यहां पर आप देख सकते हैं बाकि उसी according अगर हम देखेंगे तो यहां पर BTC की dominance है Bitcoin की price की साथ यहां पर rise करिए और match करिए और इसके बारे में आपको पहले हमने warn किया था कि be careful alls के अंदर negative impact देखने को मिल सकता है तो we hope कि आप उस चीज़ को लेके यहां पर safe रहे हैं अभी यहां पर जो dominance हमको देखने को मिल रहा है उसमें एक probability जो बहुत ज़दा है यहां पर match कर जाएगे जिसके basis पे यहां पर alls की entry points में हम यहां पर आपसे share करेंगे वहां पर यह है कि अभी Bitcoin का जो price movement है इस week के अंदर अगर थोड़ी सी volatility आती है यह Bitcoin भी sideways consolidation mode में जाता है तो यहां पर dominance जो है 48 से लेके 49 का जो area आप इसको मान लेजी यहां तक जाए और उसके बाद dominance थोड़ा से यहां पर follow and फिर उसके next वहां पर फिर से dominance rise कर जाएगी BTC के rally के साथ तो यह जो एक opportunity हो कि जहाँ पर हमको dominance थोड़ा सा fall होते हुए देखने को मिलेगा वहां पर alls की थोड़ा से rise होने की probability बन जाएगे तो quick trade के लिए वो एक अच्छा setup यहां पर हो सकता है बट provided जसे तरह से हम बात करें कि BTC का जो price movement है उसी तरह का हमको यहां पर देखने को मिले sideways या हलका full का correction उससे जाधा यहां पर नहीं तो उसी के according यहां पर कुछ alt से उनके बारे में हम बात कर लेते हैं और उनकी entry points यहां पर देख लेते हैं तो सबसे पहला यहां यहां पर जो alt coin के हम बात करेंगे वो हैं यहां पर chain link और chain link एक ऐसा coin एक long term perspective से भी अगर आप hold करना चाहें तो यह coin यहां पर अच्छा है लेकिन chain link के लिए अगर आपको यहां पर quick entry points यहां पर देखने हैं तो पहला यहां पर entry point आप देख सकते हैं वो यहां पर बन जाता लेकिन उससे better अगर आपको और safe entry देखने हैं तो एक अच्छी opportunity जो बन सकती है वो बन सकती हैं यहां पर 17 से लेकि 18 dollars तक लेकिन हो सकता है कि यह area hit होने की probability जो है वो low है वो हो सकता है दो तीन हफते भी ले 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 या उससे ज़्यादा time भी ले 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 या पर probably हो सकता है य Polka Dot के बारे में and Polka Dot भी एक काफी अच्छा coin है जो long term perspective से अगर market इसी तरह से bullish रहा, market cap बढ़ता रहा तो we expect आने वाले time पे 60-70 dollars तक भी हमको जाता हूँ देखने को मिलेगा लेकिन थोड़ा सा उसमें यहाँ पर time अभी current लगेगा लेकिन अगर आपको currently यहाँ पर अभी quick trade लेनी है तो उसके लिए जो आप पहला area देख सकते हो वो यहाँ पर बन जाएगा 33 dollars का जहाँ पर अगर price के अंदर थोड़ा सा हमको अभी current resistance zone है यहाँ पर अगर actually में rejection देखने को मिल जाता है तो यह 33 से लेके आप 34 के बीच में मान सकते हो यह पहला एक area हो जाएगा जो stop loss के साथ आप trade कर सकते हो and अगर थोड़ा सा accumulate भी करना है या अच्छी trade के लिए बहुत अच्छा आपको safe zone देखना है तो वह यहाँ पर बन जाता है 26 dollars से लेके 28 dollars का area यहाँ पर price आने के chances तब ही होंगे जब हमको higher volatility यहाँ पर देखने को मिले लेकिन अगर यहाँ पर price आती ह तो एक बहुत अच्छी trade के लिए बहुत अच्छा एक यह entry point यहाँ पर बन जाता है उसके next moving on हम यहाँ पर बात करेंगे matic के बारे में तो matic भी एक ऐसा coin है जो आप long term perspective से यहाँ पर hold कर सकते हैं काफी अच्छा perform भी कर रहे हैं यह and long term perspective में यह 3-4 या 5 dollar तक भी जाता हु पर है and अगर थोड़ा सा यहाँ पर हमको rejection देखने को मिलता है तो एक zone जो आप entry point देख सकते हो है यह आपर वो 1.3 dollars है 1.3 से लेके 1.4 इसके बीच में आप देख सकते हो and अगर आपको और safer zone चाहिए जिसकी hit होने की probability काफी कम है लेकिन अगर आ जाती है तो बहुत अच्छ करेंगे BNB के बारे में and BNB भी एक ऐसा coin है जो long term perspective से आप अपने portfolio के अंदर यहाँ पर hodl कर सकते हो हम भी hodl करते हैं यहाँ पर BNB को तो currently अगर हम देखेंगे तो BNB की price अभी currently उसी level पर आ गए है जहाँ पर हमने previous जब all season चल रहा था आपको warn किया था कि यहाँ पर rejection के chances हो सकते हैं अगर इस area में breakout नहीं है इसके आद हमको rejection देखने को मिला था तो फिट से यही जो resistance zone है currently BNB की price test कर रही है जो एक तरह से यहाँ पर rising wedge भी बना रहा है जो एक तरह से bearish pattern होता है लेकिन we have to see क्या इस बर price या तो इस area को break करके ऊपर support बना है अगर वो होता है that will be good नहीं तो आगर यहाँ पर फिर वैसा नहीं हो और rejection हमको देखने को मिल जाता है तो पहला यहाँ पर जो entry point आप देख सकते हो वो देख सकते हो आप 420 से लेके 425-26 dollars का area उसके आद next area जो थोड़ा सा आप देख सकते हो वो बन जाता है 391 का area and उसके आद बहुत अच्छी golden opportunity जिसके chances थोड़े कम है लेकिन market में अगर volatility आए तो बहुत अच्छा area बन जाएगा वो $330 का बन जाता है and if you remember previously हमने जब BNB की बात करी थी तो वो 319 का यही zone था जो बहुत important area था अगर आपने वहाँ पर entry लियोगी तो आपको बहुत अच्छा अपने profit बनाएगा तो उ उसको यहाँ पर trade कर सकते हो बाकि next moving on यहाँ पर हम बात करते हैं नियो के बारे में तो नियो अभी currently बहुत important अपना जो एक support zone है उसको यहाँ पर test कर रहा है वैसे नियो की बात करें तो एक time पे नियो जो था उसको Ethereum killer बोल जाता था और actually में बहुत development भी हो रहा था नियो को change हो लेकिन charting perspective से अगर आपको यहाँ पर कोई quick trade लेनी है तो वहाँ पर एक बहुत अच्छी opportunity जो है वो 35 dollars के around यहाँ पर बन जाती है जहाँ पर currently अगर आप देखेंगे नियो कुछ time से यहाँ पर एक bottom पर trend line है जिसको बार-बार respect कर रहा है और हमको जहाँ पर बार-बार bounce देखने को मिल रहा है तो उसी के according यह जो level है फिर से for the fourth time यहाँ पर test हो रहा है अगर price यहाँ पर hold कर जाती है and similar way में bounce देती है तो बहुत अच्छी opportunity बन जाएगी जहाँ पर अगर आप देखना चाओ कि अगर price का rise आया तो वो rise यहाँ पर नियो की price को almost यहाँ पर 47 dollars तक ल जो trend line है बार बार टेस्ट हो रही है तो यह भी probability हो सकती है कि अगर market यहाँ पर सही नहीं रहे and यह जो trend line है finally यहाँ पर नीचे breakdown हो जाए तो नीचे भी जा सकती है and फिर probability हो जाएगे यहाँ पर 25 या 20 dollars जो है वो area भी hit होगा इसलिए यह थोड़ा से एक अच्छा zone है जो अ यहाँ पर फस जाओगे तो अपने according please sensibly यहाँ पर trade करना ऐसा नहीं entry ले ली बाद में फस जा और फिर बोलो कि आपने बताया था मैं entry exit नहीं कर पाया stop loss नहीं लगा वैसे नहीं करना है करना है trade तो sensibly करना है stop loss और सारी चीज़े यहाँ पर लगा के बाकि next moving on यहाँ पर हम Doge का जो council उसको join किया जहाँ पर वो कोशिच कर रहे है कि साथ में work करके यहाँ पर Doge के इंदर नहीं चीज़ों को launch किया जाए प्रबली Ethereum के साथ work करके भी बहुत सरी चीज़े हो सकती है तो I'll do a video for that आपको idea मिल जाएगा बाकि Doge को अगर आप देखेंगे Elon Musk का फिवरेट वो नहीं करती है लेकिन जब all season चल रहा होता है तो उसका बहुत positive impact देखने को मिलता है तो अगर यहाँ पर all season और अच्छा हमको kickstart होता हो देखने को मिला तो Doge के अंदर भी हमको उसी तरह के gains देखने को मिल सकते है जहाँ पर Elon Musk tweet करे हो अब price का rise है लेकिन अगर आपको य golden opportunity के लिए अगर आपको area देखना है तो वो 0.19 dollars का area यहाँ पर बन जाता है बाकि next movie one यहाँ पर हम बात करेंगे ICP coin की तो यह एक ऐसा coin है जो बहुत लोग काफी comments में request करते हैं कि इसके बार में आप बात करो तो यह coin ता जिसके अंदर काफी negative price momentum को देखने को मिला क्योंकि कि जब यह coin launch हुआ तो उसके दिन की जो team थी उन्हींने काफी token यहाँ पर market के अंदर dump के थे which was not a good thing किसी भी project के लिए but anyways chart perspective से अगर हम बात करेंगे तो currently ICP price discovery zone के अंदर ही है जहाँ पर थोड़ा सा consolidation and support hold करने की यहाँ पर price कोशिश करी है जिसके according अगर आप देखोगे यह तो ICP के लिए एक जो important area यहाँ पर बन जाता है वो यहाँ पर बन जाता है 38 dollars से लेके 44 dollars का area है जहाँ पर अगर आप previously देखोगे यह एक ऐसा zone है जहाँ पर बार-बार ICP के अंदर price में bounce देखने को मिला है तो अगर आप थोड़ा सा risk trade लेना चाते हो तो आप यह zone जो है यह से बाहर यहाँ पर exit कर जाके कि अगर fall करें तो फिर बहुत probability है कि यहाँ पर 27 dollars तक भी जो price है वो जाते होए देखने को मिल सकते है अगर यह trend line यहाँ पर break हो गई बाकी अगर आप यहाँ पर trade लेते हो तो वहाँ पर अगर आपको profit लेना है तो उसके लिए पहला area जो आप 54 से लेके 55 dollars का area हो गया और इसका next zone जो थोड़ा important होगा और heavy resistance भी है वो area आप यहाँ पर देख सकते हो 63 से लेके यहाँ पर 70 का area लेकिन provided यहाँ पर हमको एक अच्छा bounce देखने को मिले तो अगर risk trade लेनी है थोड़ा carefully आप करना क्यूंकि इसमें risk जादा होंगे loss होने के chances भ लगा लेना बाकि next moving on हम move करते हैं last coin के अंदर तो वो है यहाँ पर wing token जिसके बार में normally मैं तो इस token को कभी cover करना prefer नहीं करता हूं और long term perspective से hodling भी इसकी मैं कभी recommend नहीं करता हूं लेकिन आप लोगोंने request किया तो उसके लिए जो entry points है वो यहाँ पर आप से में share कर देता अगर आपको wing token के अंदर trade करना है तो यहाँ पर जो entry points आप देख सकते हो पहला यहाँ पर बन जाता है point 00063 का area जहाँ पर अगर आप 4 entry ले सकते हो लेकिन यह बहुत highly risky एक area रहेगा जहाँ पर trade उल्टा जाने की probability बहुत जादा है तो यह highly risky zone है अगर आपको जल्दी में हो आप चाहते हो trade लेना बाकि थोड़ा सा safer area sensible तरीके से अगर आपको trade करना है तो उसके लिए जो आप area देख सकते हो वो point 00049 से लेके यहाँ पर point 00054 का area हो गया जहाँ पर अगर price आती है इस level पर आप देख सकते हो एक entry points and अगर थोड़ी सी और अच्छी opportunity चीए जो बहुत opportunity भी हो जाएगी थोड़ा ज़्यादा profit कमाने के लिए वो यहाँ पर बन जाती है point 00040 का area जो hit होने की probability तब होगी जब यहाँ पर higher volatility हमको देखने को मिले and यह area ऐसा है जो hit होना होगा तो होने में भी थोड़ा यहाँ पर ज़्यादा time लग सकता है तो guys यह हो गए आज की करें अपनी खुद की research करिये खुद का TA करिये अपना risk management देखिए and stop loss definitely यहाँ पर यूज करिए अगर आप ट्रेट करने का सोस्ते भी है क्योंकि अगर market के नदर unpredictable movement हमको देखने को मिलता है जो at times हमको यहाँ पर काफी बार देखने को मिल जाता है तो वहाँ पर एक चीज ज कर देखने के जरू बताएगा और यह भी बताएगा ऐसे कौन से आपकी फेवरेट ऑल्स हैं जो आप चाहते हैं कि उसके बारे में चार्ट सेट अप हम आप से यहाँ पर शेयर करें तो कॉमेंट में दा लिएगा देखने को आने वाले वीडियो के इंदर दूसरे जो के लिए जो हम आपर शेयर कर देंगे तो वहाँ पर भी आप जोइन कर सकते हैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा बाकी आज की लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तो तक लिए गुडबाई एंड टेक क्या बाबाई